जो धर्म और जो शास्त्र और जो साहित्य किसी समुदाय को अगर नीच समझता हो, छोटा समझता हो, पढ़ने लिखने के काबिल न समझता हो तो किसी सदी है ना, सोशल मीडिया उसमें तो बहस होगी ही, वो तो उसको धिक्कारेगा ही। ये रामचरितमानस नहीं, ये कुछ धर्म का भी चक्कर नहीं, ये धंधा, राजनीतिक धंधा ज़्यादा है। डॉक्टर अंबेडकर ने मनुस्मृति जलाई ना, क्यों जलाई थी? और वो भारत सरकार चाहे महाराष्ट्र सरकार जो किताबें छापती हैं, बाकायदा उसमें पूरा विवरण है। जो ऊंच नीच भेदभाव का जो अभी व्याप्त है इस भारत में, ये कहाँ से आया है? ये सवाल तो पूछा जाएगा। वर्ण व्यवस्था बनाने में आपको मज़ा आ रहा था, वो अस्पृश्यता बनाने में मज़ा आ रहा था, और जब उसको उस पर सवाल उठ रहा है तो दर्द हो रहा है। ऐसे ऐसे शास्त्र एक प्रतीक हैं जिसमें बहुसंख्यकों को दबाने का, उसके शोषण का, उसके दमन का वो प्रतीक है, उसकी समीक्षा लगातार होनी चाहिए।
नमस्कार दोस्तों, National India News देख रहे हैं आप और मैं सुशील कुमार। जिस तरह से बिहार के शिक्षा मंत्री प्रोफेसर चंद्रशेखर जी ने रामचरितमानस, मनुस्मृति और जो बंच ऑफ थॉट्स है उनको लेकर के सवाल खड़े किए हैं, उसके बाद से एक देश भर में जो है धर्म ग्रंथों पर चर्चा होने लगी है। तमाम लोग जो है प्रोफेसर चंद्रशेखर जी के समर्थन में हैं कि जो उन्होंने कहा है वो एक कड़वा सच बोला है। धर्म ग्रंथों में जिस तरह की चीज़ें लिखी गई हैं महिलाओं के बारे में, बहुजन समाज के बारे में, उसको जो है उन्होंने सबके सामने लाने का काम किया है। लेकिन वहीं दूसरी ओर हम देख रहे हैं कि देश के मनु मीडिया जैसे तमाम सवर्ण पत्रकार जो हैं वो उनका विरोध कर रहे हैं और ये बात कह रहे हैं कि प्रोफेसर चंद्रशेखर जी ने धर्म ग्रंथों का अपमान किया है, उनसे माफ़ी मांगने की बात कह रहे हैं, उनके मंत्री पद से इस्तीफा देने की बात कही जा रही है। तो इस बात को लेकर के तमाम लोग चर्चा कर रहे हैं। हमने इस मुद्दे पर दिल्ली यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर प्रोफेसर रतन लाल जी से बात की और क्या कुछ उन्होंने कहा है वो आप सुनिए।
प्रोफेसर चंद्रशेखर जो बात आज कह रहे हैं, मंत्री होते हैं, ये विधायक भी थे तो भी जनसभाओं में ये बात कहते, कोई नई बात नहीं है। अगर यही अभी मान लीजिए कि जेडीयू और बीजेपी का गठबंधन रहता और यही बात कोई जेडीयू का नेता बोल दिया रहता तो क्या गोदी मीडिया वैसी चिल्लाती? ये बताइए। तो ये रामचरितमानस नहीं, ये कुछ धर्म का भी चक्कर नहीं, ये धंधा, राजनीतिक धंधा ज़्यादा है। अब मैं दूसरी बात और बताता हूँ भाई, जिस ग्रंथ से चाहे जिस वस्तु से किसी का घर चलता हो, पेट चलता हो, हाँ, जिसको सर्वोच्चता मिलता हो, जिसको सर्वोच्चता का अहम तुष्ट होता हो, तो उसके लिए तो वो ग्रंथ पवित्र ग्रंथ होगा ना। और जिस समुदाय को, जिस व्यक्ति को आहत होता हो, जिसको ग्रंथों में रामचरितमानस क्यों, धर्मशास्त्र पूरा उठाइए, मेरे पास पुराण रखा हुआ मैं लेके आता हूँ, कोई बहस करना है तो बोल दे कि अगले दिन इस पुराण पे चर्चा होगी तो वही पुराण पढ़ के आऊँगा। तो जिस समुदाय को, एक बड़े समुदाय को आहत होता हो उससे, जिसको नीच समझा गया हो, पढ़ने का अधिकार नहीं, लिखने का अधिकार नहीं, नीच समझा गया हो, तो वो तो तीखी प्रतिक्रिया करेगा ही करेगा।
आप ये पूछो कि फिर डॉक्टर अंबेडकर ने मनुस्मृति जलाई ना, क्यों जलाई थी?
हम्म।
और वो भारत सरकार चाहे महाराष्ट्र सरकार जो किताबें छापती हैं बाकायदा उसमें पूरा विवरण है, बॉम्बे क्रॉनिकल कैसे रिपोर्ट करा, सब कुछ छपा हुआ है। तो जो धर्म और जो शास्त्र और जो साहित्य आ, किसी समुदाय को अगर नीच समझता हो, छोटा समझता हो, पढ़ने लिखने के काबिल न समझता हो, तो इक्कीसवीं सदी है ना, सोशल मीडिया उसमें तो बहस होगी ही, वो तो उसको धिक्कारेगा ही। तो प्रोफेसर चंद्रशेखर ने, मैं उनको जानता हूँ, व्यक्तिगत रूप से भी जानता हूँ, जो उन्होंने कहा है तो इस पर उनको तो एक साधुवाद है कि कम से कम फिर से रामचरितमानस ही क्यों, अब सारे संस्कृत साहित्य में फिर से बहस शुरू हो, जिनको अच्छा लगेगा अच्छा वाला निकालेंगे, जिनको खराब लगेगा खराब वाला निकालेंगे। तो आखिर जो ऊंच नीच भेदभाव का जो अभी भी व्याप्त है इस भारत में, ये कहाँ से आया है? ये सवाल तो पूछा जाएगा। तो अभी जो संघ स्कूल ऑफ थॉट है वो कहेंगे कि मुसलमानों ने लाया। हम्म, तो मुसलमान के कौन से ग्रंथ में इसको थ्योराइज किया गया है, कौन से ग्रंथ में इन सिद्धांतों को प्रतिपादित किया, वो तो बताना पड़ेगा। और उसके पहले भी जितने संस्कृत साहित्य हैं, बुद्धिस्ट साहित्य में क्या लिखा गया है, जैन साहित्य में क्या लिखा गया है, आखिर बुद्ध की उत्पत्ति जो है, जब उदय हो रहा है, वो किसके खिलाफ हो रहा है? ये सवाल तो बनता है ना कि उनकी उत्पत्ति किसके खिलाफ हो रहा है, कोई मुसलमान के खिलाफ हो रहा है कि ब्राह्मण धर्म के खिलाफ हो रहा है। तो ये जो लोग कह रहे हैं कि मुसलमानों के आने से जाति व्यवस्था, वर्ण व्यवस्था आई, तो आप ढो क्यों रहे हो, छोड़ दो ना। मुसलमानों को तो बहुत कुछ, मुसलमानों से तो दिक्कत है आपको, तो मुसलमान के बिरयानी से दिक्कत नहीं है, मुसलमान से दिक्कत है, है ना। उनका मटन बिरयानी, चिकन बिरयानी दबा के खाते हो, तो छोड़ दो उसको। तो सवाल है सारे संस्कृत साहित्य की स्क्रूटनी होनी चाहिए और रिगरस स्क्रूटनी होनी चाहिए। और जिनको भी इनकी भावना जिनकी आहत होती है, जिनके समुदाय को, महिलाओं को या शूद्रों को, अस्पृश्यों को जिनको बनाया गया है, उनको पूरा संविधान अधिकार देता है कि उनको रगड़ के जो है इसको एग्जामिनेशन करे, रगड़, रगड़ाई खूब जोर से हो। आखिर सच्ची रामायण जब प्रकाशित हुई, ललई सिंह यादव, अब तो दस वॉल्यूम में किताब भी आ गई उनकी रचना है, तो वो मामला सुप्रीम कोर्ट पहुंचा था ना, सरकार बैन करना चाहती थी, सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा था? बैन होने दिया था? नहीं होने दिया था। किताब छापा आपने, हम्म, वर्ण व्यवस्था बनाने में आपको मजा आ रहा था, हम्म, वो अस्पृश्यता बनाने में मजा आ रहा था, और जब उसको उस पर सवाल उठ रहा है तो दर्द हो रहा है। हम्म, तो अगर ये दर्द हो रहा है तो ऐसे आखिर प्रोफेसर अभी जहाँ तक मुझे पता है कि अड़े हुए हैं।
हम्म।
हम्म? तो ऐसे ऐसे लोगों को तो सलाम भी करना चाहिए कि जो मंत्री होते हुए भी अड़े हुए हैं हिले नहीं। तो ऐसे मंत्री पद आएँगे जाएँगे विधायक एमपी सांसद बनते रहेंगे लेकिन जिन शास्त्रों की वजह से हम्म, एक बड़े समुदाय को तुच्छ है निम्न समझा गया तो ये तो लोग समीक्षा कर रहे हैं तो रिगरस और समीक्षा होनी चाहिए आप एकदम पन्ना दर पन्ना ढूंढ के निकालना चाहिए।
हम्म।
क्योंकि वो किताब खाली नहीं है। आप समझिए डॉक्टर अंबेडकर ने कहा है निकाल रहे हैं ना तो अच्छी बात है।
निकाल तो रहे हैं ना लोग अब।
डॉक्टर अंबेडकर ने कहा है कि सब मनुस्मृति नहीं पढ़ता लेकिन पीढ़ी दर पीढ़ी कहते सुनते कहते सुनते माथे में प्रथाएँ इतनी प्रबल हो जाती हैं कि वो उसको ऐसी स्वतः ही लागू करता है। तो ऊंच नीच का जो भेदभाव है ये कौन सिखलाता है?
मनुष्य।
घर में ही सिखलाता है ना? और वो सीखने का सूत्र कहाँ से आ रहा है? कौन से ग्रंथ से आ रहा है?
हम्म। मनुष्य।
ये अलबरूनी ने आया था उसने बनाया था क्या? इल्तुतमिश ने बनाया था अकबर ने बनाया था बाबर ने किसने बनाया था? आप ही के ग्रंथों ने बनाया था तो जिस जब उसका आनंद लेना था ले रहे हैं अभी भी ले रहे हैं। तो अच्छा मीठा मीठा। और जब उसमें क्रिटिकल एग्जामिनेशन हो रहा है तो तीता तीता। तो ये तो होगा ही। अब देखिए अब तो लोग खुल के अब सोशल मीडिया पे पन्ना दर पन्ना छिटका रहे हैं ना।
हम्म।
ओरिजिनल टेक्स्ट का छिटका रहे हैं।
हम्म।
और पहले तो खाली गोस्वामी तुलसीदास लिखते थे अब तो दुबे भी उसमें जोड़ रहे हैं।
हम्म।
हम्म। तो ये समझना है और सैल्यूट है कि पूरे साहित्यों को जी। अब तो हमारे समाज में धीरे धीरे जागृति आई है कि लोग साहित्य में जा रहे हैं सोशल मीडिया पर रगड़ दे रहे हैं पन्ना दर पन्ना निकाल के।
हम्म।
ये सिर्फ़ साहित्य नहीं ना माथे में अभी जो लोग शासक समूह है ना माथे में यूनिवर्सिटी कॉलेज में जाके देखिए ना वो माथे में भरा हुआ अच्छा ये ओबीसी है इसको दबा दो शेड्यूल कास्ट है इसको दबा दो।
हम्म। हम्म।
एक पन्ना लिख के प्रोफेसर बन रहे हो यहाँ तुमसे लड़ के भी तुम्हारे सारे उत्पीड़न को झेलते हुए भी किताब लिख के आदमी प्रोफेसर नहीं बनता है। तो ये कहाँ से आ रहा है? ये परंपराएँ ये जस्टिफिकेशन कहाँ से आ रहा है? तुम सुपीरियर हो कैसे सुपीरियर हो तुम? तुम्हारी सबका मेरिट चेक करो पहले। तो ये ये एक प्रतीक है। ऐसे ऐसे शास्त्र एक प्रतीक हैं जिसमें बहुसंख्यकों को दबाने का उसके शोषण का उसके दमन का वो प्रतीक है उसकी समीक्षा लगातार होनी चाहिए।
लेकिन तमाम लोग पूछ रहे हैं जब सोलहवीं सदी में रामचरितमानस लिखी जा रही थी जब मुगलों का शासन था भारत पर तो मुगलों के बारे में क्यों नहीं लिखा हुआ?
हम्म।
उसमें शूद्रों के या पिछड़ों के बारे में क्यों लिखा हुआ?
अच्छा एक बार बताओ अंग्रेज़ों का शासनकाल था तो अंग्रेज़ों का गुणगान नहीं हुआ?
हम्म।
हुआ ना? तो इस समुदाय का चरित्र समझो पहले। आखिर अकबर के दरबार में नवरत्न कौन थे?
हम्म।
क्या सारे मुसलमान शासक थे? सारे सूबेदार, मनसबदार, जागीरदार सब मुसलमान थे? मुसलमान राजा थे, सारे मुसलमान राजा नहीं थे।
हम्म।
हम्म।
इसलिए हिंदू जो है सेनापति, आप देख देखिएगा तो मुस्लिम राजाओं के सेना में आधे हिंदू मिलेंगे, जागीरदार सूबेदार मिलेंगे, सारे वहाँ पे मज़े ले रहे थे वहाँ पर।
हम्म।
और ये मैं बता दूं, जो कहते हैं, जो बहादुर शाह जफर का नाम सुना है ना, अठारह सत्तावन लीड कर रहे थे, उनके खानदान के लोगों का जाके पता कीजिए, वो कहाँ कलकत्ता में सुना है कि झुग्गी झोपड़ी में रहते हैं, जिनकी हुकूमत थी इस भारत में, और जो लोग उनके दरबार में काम करते थे, जो लोग अंग्रेज़ों के मुखबिर थे, उनके महल हैं और फाइव स्टार होटल है। ये समीक्षा नहीं होगी? अंग्रेज़ों के साथ जो रजवाड़े थे उनकी समीक्षा नहीं होगी? जो उनके मुखबिर थे उनकी समीक्षा नहीं होगी? तो अकबर के समय चाहे बा, बाबर को कौन बुलाया था? कोई मुसलमान बुलाया था?
हम्म।
कौन पूछेगा? अरे आपस में तो तय कर लो, आपस में तो मराठा और यहाँ वहाँ सब आपस में छुरा चक्कू निकाले हुए थे।
हम्म।
ये कैसे ही संभव हुआ कि कोई भी आया, दस बीस लोग घोड़ा पर टपर टपर करके आया, तो धो धा के यहाँ से चला गया, गुलाम बना लिया। कई कई बार जो है आक्रमण किया। तो क्या कर रहे थे उस समय? तो सारे मलाई हर सत्ता की मलाई खाते हैं। अभी तो इनकी हुकूमत है, जिस दिन अभी देख लो, अभी तीसरा मोर्चा आ जाए, तीसरा मोर्चा आ जाए, अभी जितने बाबा लोग कह रहे हैं ना कि दस करोड़ देंगे इनाम, रे अपने जाओ ना, इनाम का दस करोड़ आया कहाँ से तुम्हारे पास?
हम्म। हम्म। हम्म।
जितने बाबा लोग जो है कह रहे हैं जीव काट लो दस करोड़ देंगे, ये सब बाबा बिल में घुस जाएगा।
हम्म हम्म कह रहे दस करोड़ रुपए।
ये सब अभी तो शासन का सह मिला हुआ है ना, प्रोटेक्शन है, इस वजह से जो मर्जी है। सीबीआई इनकम टैक्स क्यों नहीं पद बताओ कहाँ है दस करोड़ रुपया, दिखाओ।
लेकिन सर मीडिया जो इतनी तिलमिला रही है, जो इतना दर्द
मीडिया हम क्या कहें, जिसका पेट भरता है, इसको सरकार से इसको पैसा मिलता है।
हम्म।
हम्म।
हम्म, सारे उसमें जाके देखो कौन लोग हैं जो चिल्ला रहे हैं, सब उसमें 99 परसेंट अपर कास्ट के लोग होंगे और ख़ास तौर से एक समुदाय विशेष के लोग होंगे, उसका स्क्रूटनी पता।
हम्म। पर वो तो अपने आप को सेकुलर बताते थे ना, इस मुद्दे पे बाहर आ गए वो।
हाँ जी बता। हाँ नहीं नहीं, वो तो केंचुल तो सबका उगड़ेगा है ना, चद्दर तो हटा के सबके देखे जाएंगे,
हम्म।
हम्म।
समझ ना, चद्दर कितना कहाँ तक क्या सेकुलरिज्म है क्या कम्युनिज्म है। यही मीडिया कह रहा हूँ ना, कल ये हो जाए कि तीसरा मोर्चा आ गया और बहन जी चाहे लालू प्रसाद यादव चाहे कोई प्रधानमंत्री बनने वाला है,
हम्म। हम्म।
हम्म।
वो लंबा लेट जाएगा जाके दरबार में, इसका औकात हम जानते हैं,
हम्म। हम्म।
अच्छा जी।
मैंने देखा है। हाँ यही मीडिया वाला जो है ना, अभी छोड़ दो, इसमें कम्युनिस्ट रेवोल्यूशन हो जाए, मान लो कम्युनिस्ट शासन आ गया, ये सब जाके वहाँ पे ऐसे लंबा लेट जाएगा, हुजूर चरण चाट है, चरण चाट है।
हम्म। हम्म।
तो ये मीडिया के औकात हम जानते हैं, है ना, देखा है बहुत बहुत को मैंने पढ़ाया भी है।
सर।